हलो फ्रेंग्स मैं शिश्मा सिंग आज बनाने जारी हूं पाव गाजी इसके लिए जो मुझे समद्री चाहिए वो इस प्रकार है मैंने एक बड़ा आलू एक गाजर आठ दस ख्रास बीन एक पीली गाजर और आधी शिम्ला मिर्च यह सब काट कर आधे गिलास पानी में आध एक टमाटर कटा हुआ दो टमाटर भी मैंने बॉयल करते समय डाल दिये थे दो कली लहसन की एक हरी मिर्च अधा निम्बू दो चम्मच मक्षन और यह मसाले पाव भाजी का मसाला दो बड़े चम्मच देगी मिर्च एक छोटा चम्मच जीरा पिसीवी लाल मिर्च अब हम सबसे पहले सब्जी को मैश करेंगे गोटने के बाद सब्जी इस तरह से हो गई है अब हम इसका मसाला त्यार कर देया है पैन लिया इसमें मैं एक चम्मच के करीब तेल डालूंगी तेल में बटर डालने से बटर एकदम से जलता रही है यह मैंने थोड़ा बटर रोक लिया है जैसे यह बटर मैल तोने लगेगा आज सबसे पहले इसमें जीजा डालूंगी आपाँ अपाँ और हरूमेच्टा छाल शुण हमच्टा आपाँ थेशामिया जजसाइँ आपाँ नहादाँ लाओ़ालल्हिए लाओज वड़का लाओ़ाँ करेटाब हुआ नहीं दूंदें हुआ करें दाएं दूदें करें ढ़ल दूदें हुआ हफुद नो करत दद दो दूमरिके में आपराने की ज़या दो यह देखिए प्याइब हर्का ब्राओं होगा इसमें हर्का सब ड्राओं और तरूगी हमें इसमें सबसे पहले डेगी मिर्च, लान मिर्च, प्राव हजीता मसारा हमें इसको वुम होगी और यह टमाटर मैं इस समय कम भी डाल रहे हूं जो कि मैं बहुत करते हैं समय तो दाल चुक्त है अब इस मसाले में थोड़ा सा पानी डाल रहे हूं ताकि मसाला अच्छे से प्यास टमाटर में मिक्स हो रहा है इसको डखकर मैं दो लिट पकाऊंगी अब मैं बहाजी में नमक में ना रही हूं नमक मैं इसमें थोड़ा ही डाला है क्योंकि मैं बॉइल करता सरह भी नमक दाल चुकी है कि मैं भुनावा जीरा लगभाग आधी चम्माट डाल दें हो इससे बहुत अच्छी खुश्बू आती है और टेस्ट बढ़ जाता है यह आपका यह आपका यह आप्शनल है आपकी इच्छा हो तो डाले इच्छा ना हो तो ना डाले मैं इसको पांच ने और पकाऊंगी अब सबसे लास्ट होना है गैस बंद कर दिये मैंने सबजी के नीचे और निम्बू डाले मैंने आधा इसको अच्छे से मिक्स कर रहेंगों अब हम भाजी के साथ के लिए पाव सिकते हैं एक नाव इस्टिक पैन पर अज़ता को टूर में और इसका सबस्टाइब परढ़ने मैं में ने बुन भूब्टर में पर नीचेए पीडिए निन भीड़ी और राया को शेटी तो ज़्यवेश्चा रहे आधा और यह आपकी इच्छा पर निर्वह रहा है कि आप मक्षन कितना लगाते हैं आप मक्षन चाहें तो और लगा सकते हैं मैंने इतना ही मक्षन लगाया है यह आपके स्वात के ऊपर निर्भर करता है अब बन सिक चुपे हैं अब हमारी पाव भाजी तयार है अब भाजी पर एक चमस बटर डाला है उपर से और यह देखें मूली और प्याज का निम्बू का सलाद है आप इस तरह से पाव भाजी बनाइए खाईए और खिलाइए यदि आपको यह मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज प्लीज लाइप कीजिए अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए मेरे चानल के लिए नए हो तो सब्सकाइब कीजिए थैंक यू